हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में एक टफ क्वेश्चन के बारे में बात करूंगा जिसे आप लोग को सोल्व करना है। तो क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा और हाँ यार, प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो क्वेश्चन आप लोग को बिल्कुल समझ नहीं आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, ये हमारे पास ये राम है, ठीक है, ये राम है, इसके पास जितने, इसके पास कुछ रुपए हैं, पर इसके पास जितने रुपए हैं ना उससे डेढ़ गुना रुपया ज़्यादा हरि के पास है। राम के पास जितने रुपए है उससे डेढ़ गुना रुपया ज़्यादा ये ये हरि के पास है, और दो गुना रुपया ज़्यादा राम के पास जितने रुपए हैं ना उससे दो गुना रुपया ज़्यादा श्याम के पास है, ठीक है। ये हमारा श्याम है, इसके राम के पास जितने रुपए उससे दो गुना रुपया ज़्यादा श्याम के पास है। और श्याम और हरि ने दोनों अपने रुपए राम को दे देते हैं। उसी में एक तीसरे ने आता है बेचारा, वो क्या करता है, एक रुपया राम को देता है। तीसरा एक आता है और वो राम को एक रुपया देता है। तो राम के पास टोटल सौ रुपया हो जाता है। तो बताइए कि राम के पास हर सॉरी राम श्याम और हरि ने राम को कितने कितने रुपए दिए हैं। अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए आप लोग को मैं इसका आंसर बताता हूँ। तो देखिए इसका आंसर कितना होगा। राम के पास शुरू में कितना रुपया था हम लोग को पता नहीं है, तो उसका रुपया क्या करेंगे हम लोग एक्स मान लेंगे। तो राम के पास जितने रुपया था उससे तो डेढ़ गुना रुपया ज़्यादा तो हरि के पास था, तो हरि के रुपया कितना हो जाएगा वन पॉइंट फाइव एक्स, और दो गुना रुपया ज़्यादा तो श्याम के पास था, तो श्याम का रुपया कितना हो जाएगा टू एक्स। और राहुल ने एक रुपया दिया था तो एक रुपया के एक ही रुपया रहेगा। तो राम के टोटल कितना रुपया हुआ था सौ। तो राम, तब हम क्या करेंगे पूरा जोड़ कर बराबर सौ लिखेंगे। देखिए कैसे लिखना है, x plus one point five x plus two x plus one बराबर हंड्रेड। तो देखिए अब क्या करेंगे हम, ये हमारा पूरा यक्स में है तो हम लोग इसे क्या करेंगे जोड़ देंगे। तो फोर पॉइंट फाइव एक्स बराबर ये हंड्रेड इधर इधर प्लस वन है तो उधर जाएगा तो माइनस होगा, तो हम लोग हंड्रेड में से वन घटाएंगे तो हमारा हो जाएगा नाइन्टी नाइन। तो इधर ये देखिए four point five x multiply में इधर जाएगा तो भागा होगा, तो हम लोग भाग करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा बाईस। तो ये एक्स का हमारा मान हो गया बाईस। तो देखिए जब हमारे एक्स का मान हो गया बाईस तो अब क्या करेंगे हम, हरी ने तो वन पॉइंट फाइव एक्स रुपया दिया था, तो हरी का कितना दिया होगा वन पॉइंट फाइव एक्स इंटू बाईस करेंगे तो हमारा होगा ये तैंतीस। वैसे ही श्याम ने तो दो गुना रुपया दिया था, तो श्याम को तो दो गुना है, तो हम लोग क्या करेंगे टू एक्स बराबर क्या करेंगे टू इंटू बाईस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा चौवालीस। इसी तरह हम लोग करके निकाल सकते हैं। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मैथ संबंधित टॉप क्वेश्चन के बारे में अगर जानकारी चाहिए तो अगर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video, bye.